नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आपका स्वागत है। मैं हूं अम्बेश श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं एट पीएम शो। एक बार फिर Rajasthan की जो राजनीति है वो vasundhara raje पर आकर केंद्रित हो गई है। जहां मामला पहले गहलोत वर्सेस पायलट का होता था, एक बार फिर Rajasthan में vasundhara raje के जो विरोधी गुट कहें या जो उनके विरोधी नेता कहें, वो अब मुखर होकर बयानबाजी करने लगे हैं। <clears throat> Satish Poonia जो कि जिन पर कल भी हमने चर्चा करी थी, एक बार फिर उन्होंने vasundhara raje को लेकर आ, क्या कुछ कहा है पहले वो सुनवाते हैं आपको, और उसके बाद फिर उनके बयान के सियासी मायने और सवाल जो है वो समझेंगे हमारे executive editor Pushkar Chauhan sir से। सबसे पहले आपको satish Poonia का ये बयान।
आपकी परिभाषा है, vasundhara raje जी वाजपेयी सरकार में केंद्र में मंत्री रही हैं, वो लोकसभा और विधानसभा में अनेक बार सदस्य रही हैं, दो बार मुख्यमंत्री रही हैं, और इसलिए उसको आप इग्नोरेंस कहेंगे तो फिर कोई डेफिनेशन नहीं होगी।
जी। जी।
और ये जो
इग्नोरेंस डेफिनेशन नहीं, 2024 का जो आपने इलेक्शन लड़ा 25 सीटों पर, स्पेशल मैंडेट कह लीजिए, एक भी कैंडिडेट ने इनवाइट नहीं किया कि vasundhara raje को कहीं आपने न स्टार प्रचारक में रखा, ना vasundhara raje किसी पे गई, सिर्फ झालावाड़ को उलझ के रह गई।
पार्टी, पार्टी किसी को भी,
तो इग्नोरिंग तो है सर, ये
ये आपकी डेफिनेशन है, वो झालावाड़ में पूरे समय काम कर रही थी और झालावाड़ के आसपास की सीटों में जहां उनको समय मिला वो गई हैं।
मेरी नहीं सर, बीजेपी की स्थितियों पे बता रहा हूँ। जी।
वो राष्ट्र की उपाध्यक्ष हैं और इतने लाखों करोड़ों लोगों में और चंद लोगों में शुमार होना ये कोई कम सम्मान नहीं है।
जी। जी।
आज ये विषाद तो मेरे मन में भी हो सकता है, लेकिन पार्टी ने मुझे एक प्रदेश की भूमिका दी है तो सोच समझ के ही दी है। अब मैं उसमें से ये निराशा व्यक्त करूं कि मुझे पार्टी ने Rajasthan में क्यों कुछ नहीं दिया, तो ये मायने नहीं रखता है। जब हमने पार्टी को अपना लिया तो कश्मीर से कन्याकुमारी तक आर्ग्यूमेंट नहीं करनी, कश्मीर से कन्याकुमारी तक और कच्छ से कामरूप तक पार्टी जो भूमिका दे वो हम लोग शहर स्वीकार करते हैं और उसमें काम करते हैं।
मायने तो ये रख जी।
देखिए, satish Poonia प्रभारी हरियाणा बीजेपी लिखा हुआ है, लेकिन आपको बता दें ये प्रदेश के अध्यक्ष रह चुके हैं, प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष रह चुके हैं, Rajasthan के रहने वाले हैं। और जब ये प्रदेश में बीजेपी के अध्यक्ष थे तब vasundhara raje जो कि सत्ता से बाहर हो चुकी थी, इनके और उनके बीच जो विवाद था, जो वर्सेस वाली एक जंग थी, वो पूरे तीन चार साल देखने को मिली। कई बार मंचों पर भी, कई बार उनके भाषणों पर भी Satish Poonia ने तो यहाँ तक भी एक बार कह दिया कि भाई सत्तर प्लस वाले जो सत्तर प्लस वाले राजनेता हैं उनको जो है राजनीति से संन्यास ले लेना चाहिए। और ये इशारा सीधा तो समझा गया था दो हज़ार तेईस में, क्योंकि vasundhara raje सत्तर प्लस हो गई थी और वो मुख्यमंत्री के दावेदार थी, तो इशारा उनकी तरफ समझा गया था। ऐसे बहुत से चर्चाएं थी, मंचों से हुई, एक दूसरे के समर्थक आपस में भिड़ते हुए कई बार देखे गए। लेकिन अब क्योंकि satish poonia ने जो सवाल का जो बात कही है कि भाई वो केंद्र मंत्री रह चुकी हैं, मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, ऐसे तो मैं भी सवाल कर सकता हूं। तो अब देखिए TV9 Rajasthan के आ, कुछ सवाल इन satish poonia के बयान के बाद बनते हैं और जो राजनीतिक गलियारों में भी चर्चा का विषय है। satish poonia ने vasundhara raje के खिलाफ क्या मोर्चा खोल दिया और क्यों खोल दिया है, ये एक सवाल है। उसके बाद देखिए पूनिया राजे के सबसे बड़े विरोधी क्यों बनना चाह रहे हैं, ये भी एक सवाल है कि भाई लगातार जिस तरीके से निशाना साध रहे हैं तो ऐसा क्यों है कि वो विरोधी बनना चाह रहे हैं। क्या राजे गुट के विधायक और समर्थक अब अपना मोर्चा खोलेंगे, क्योंकि जिस तरीके से इधर से बयानबाजी हो रही है उधर से देवी सिंह भाटी और अन्य नेताओं ने भी मोर्चा संभाल रखा है। क्या पुनिया के राजे के विरोध के बाद पार्टी में गुटबाजी नहीं बढ़ेगी, ये भी एक सवाल है। क्या कुछ होगा समझेंगे अपने एग्जीक्यूटिव एडिटर पुष्कर सर से। राजे के खिलाफ बोलकर अपनी सियासत हिट करना चाह रहे हैं पुनिया, क्योंकि देखिए अब वो हरियाणा के प्रभारी बन गए हैं, तो क्या Rajasthan में वो अपना आ, बनाए रखना चाहते हैं अपना स्थायित्व कि भाई देखिए मैं Rajasthan में आ, सक्रिय हूं कहीं ना कहीं। अब अगला सवाल, क्या सीएम ने आला कमान का संदेश राजे को बता दिया, क्योंकि आपको बता दें रविवार को CM Bhajanlal Sharma Vasundhara Raje से मिले थे, एक घंटे तक चर्चा हुई थी। आ, उसके अलावा राज्य को आला कमान बड़ी जिम्मेदारी न देकर क्या संदेश दे रहा। देखिए ये 2023 से चर्चा का विषय है कि आखिर उनको पहले मुख्यमंत्री बनाने की थी, उसके बाद लोकसभा चुनाव लड़ाने का भी एक चर्चा थी, उसके बाद और भी कई पदों के लिए था, लेकिन अभी तक उनके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ये छः सात सवाल हैं जिनको समझेंगे हमारे executive editor Pushkar Chauhan sir से। सर देखिए जंग तो उन्होंने एक लिहाज से कहा जाए तो satish poonia ने छेड़ दी है और अपना नाम भी शामिल कर लिया उसमें।
बड़ा राजनीति ना जो दिख रहा होता है वो पर्दे के पीछे कुछ और हो रहा होता है। हर व्यक्ति जो अप, सियासत में जो अपना लेके चलता है वो बहुत बड़े दूर नहीं पहुंच पाता है। आप ये देखिए, vasundhara raje ने अभी तक डायरेक्ट अटैक छोटे नेताओं पर तो किया ही नहीं। rajendrasinghrathore पर जब वो सुंदर सिंह भंडारी की पुण्यतिथि पर बोली तो क्या बोली, जो उंगली पकड़ कर गए थे अब वो उंगली काट रहे हैं।
जी कर
उन बातों में वजन है। सतीश satish poonia राजनीति में मौके पे अब इस समय चल रहा है, प्रभारी बना दिए गए और वो इतना बोल रहे थे कि उनको नहीं समझ आ who who is Satish Poonia to comment on Vasundhara Raje? आपने क्या किया? आपके साथ आप फेस हो पाए, आप अध्यक्ष बने उनके और फिर तब सत्ता में आ नहीं पाए जब आप अध्यक्ष थे।
और आपके अब सर वो तस्वीर मैंने आपको जिक्र होगा, आपको याद दिलाई, एक बार कहा था राज्यसभा चुनाव के दौरान जब शोभा रानी कुशवाहा ने क्रॉस वोटिंग करी तो राजे ने इशारा किया, इनसे पूछिए सवाल कि भाई क्रॉस वोटिंग क्यों हुई।
रिका बिल्कुल बिल्कुल वो ज्यादा छुपा नहीं है। दरअसल मौका अब इसको Rajasthan से आगे बढ़कर देखने की जरूरत है। क्यों satish poonia, जो आपने वो सवाल लिखा है कि क्या राजे पे अटैक कर अपनी सियासत हिट कर रहे हैं, इसका पहले मैं आपको जवाब देता हूं।
जी।
वो प्रभारी कहां के बनाए गए? हरियाणा के, और वो जाट है, वहां भी जाट नाराज है,
जी।
वो जाट नाराज है।
और इस बार लोकसभा चुनाव में
और लोकसभा में Rajasthan में जाट वर्सेस राजपूत हुआ है, वहां जाट ज्यादा है राजपूत है नहीं, तो वो, वो बताना चाह रहे हैं कि हम आपकी तरफ खड़े हैं।
जी।
हर जगह मैसेजिंग है। ऐसा नहीं था कि satish poonia हमेशा विरोध में ही आए, लेकिन हर आदमी को अपना प्रॉफिट। आप वो सोचिए, आप जान रहे हैं कि satish poonia पहले क्या बोले थे, बोले कि मैं देश निकाला तो नहीं कर दिया गया है, मैं तो हूं, वो यही बोल रहे हैं ना। वो दरअसल Rajasthan की राजनीति में अपने को मौजूद दिखाना चाहते हैं, वो चले गए। केंद्र की राजनीति में अब कितने चेहरे जाएंगे? ओम बिरला केंद्र की राजनीति में है, गजेंद्र सिंह शेखावत है, कैलाश भागीरथी है, सभी तो पहुंच गए ना लमसम। चौदह सांसद हैं, छह विधायक भी, छह राज्यसभा में भी हैं, तो कुल मिला के कितने लोग केंद्र की सियासत करने पहुंचेंगे और फिर कहां की करेंगे जाके?
जी।
आपको दिया गया, आप राज, आप ये बताइए ना प्रभारी कि आप हरियाणा में कब दिलवा रहे हैं हरियाणा को बीजेपी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष? तीन महीने चुनाव के नहीं रह गए।
और वैसे लोकसभा चुनाव से पहले भी इनको प्रभार सौंपा गया था, आप पांच सीटें गंवा दी आपने।
बिल्कुल आप वहां बताइए ना जहां आपसे पूछा जा रहा है, जहां की जिम्मेदारी गई। आप रिपोर्टर को समझा रहे हैं कि आप बहस मत कीजिए, तो इससे आप फ्रस्ट्रेशन निकाल के अपनी ही पार्टी के नेता आप सॉरी आपकी ही छवि को नुकसान पहुंचता है।
जी।
और जब आपकी छवि को नुकसान पहुंचता है तो उसका नुकसान पार्टी को होता है।
पार्टी को होता है।
और जब पार्टी इसीलिए चाह रही, आप vasundhara raje की पॉलिटिक्स को समझिए, वो डायरेक्ट अटैक नहीं करती हैं छोटे नेताओं। उनको जब करवाना था उन्होंने संदेश भेज दिया था, satish poonia बा, बाहर हो गए थे।
जी।
आपको याद होगा अपनी अलग यात्रा निकाल रही थी जब निकाल
और राजेंद्र राठौर पे अगर देखा जाए तो जब भी निशाना उन्होंने सद, देवी सिंह भाटी ने जिस तरीके से कहा कि भाई राहुल कस्वां अच्छा बच्चा था, उसका टिकट नहीं कटना चाहिए था, पांच सीटों का नुकसान हुआ, तो बड़ा
आ, आ, ये सवाल भी पूछा जो पत्रकारों ने पूछा, बोले फिर आप इग्नोरेंस नहीं कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं?
जी,
अब तब आप गिना रहे हैं आपको ये दे दिया, अरे तब ऐसा कौन सा चेहरा था भैरव सिंह शेखावत के बाद इकलौता चेहरा vasundhara raje से दिया थी और प्रूव किया है।
और उन्होंने वो प्रूफ किया।
आज भी वो यही तो कहती हैं, जब से हमने हरा के भेजा है ना तब से सौ का आंकड़ा छू नहीं पाई है, पार करने की तो बात छोड़ दीजिए, सत्तर पे रह जाएंगे, इक्कीस पे रह जाएंगे, निन्यानवे पे रह जाएंगे, सौ होंगे तो राष्ट्रीय लोकदल एक होगा उसमें।
जी, बीएसपी होगा, राष्ट्रीय लोकदल होगा,
तो आप किसी को तो बानवे आए, अठहत्तर आए, ऐसा नहीं है। vasundhara raje तेरह में जो चुनाव हारी उसमें तेरह में जीती, आठ में जो हारी थी, आठ में वो अठहत्तर सीटों पे थी बीजेपी।
जी नहीं, तेरह में सर जीती जी, जी।
ये बड़ी बात है।
और सर इसमें भी दो हज़ार अठारह में जब थी तब भी वो तिहत्तर सीटें थी, और इस बार अगर कांग्रेस की सत्तर सीटें आई हैं विपक्ष में रहते हुए तो राजे फ्रेम राजे फ्रेम में नहीं थी।
हाँ, तो वन ऑन वन फाइट है, राजे फ्रेम में नहीं थी।
अगर कांग्रेस इतना ऊपर गई है, पचास प्लस गई है, तो राजे फ्रेम में नहीं थी।
मैं हम लोग ने जो भी वीडियो लगाए हैं, बात ये नहीं है कि वसुंधरा, ये एक ईमानदारी भरा आप समझ लीजिए एनालिसिस है कि vasundhara raje बीजेपी की जरूरत रही है Rajasthan में। वो आप उनको ऐसे नहीं, मैंने बताया,
और हम सबसे बड़ी बात सर कि हम चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने ग्राउंड पे काम किया, चाहे दो हज़ार तीन का चुनाव हो, उन्होंने बाकायदा दो सौ विधानसभाओं में लोगों से जाके जुड़ा, दो सौ विधानसभा में आज की डेट में कोई नहीं घूमा।
और आज तक कोई चुनाव अपने उस पर नहीं हारी भाई, स्वयं नहीं हारी।
जी,
अगर विधायक जब से रही है तब से विधायक है, जब से सांसद रही 89 से तो सांसद रही, फिर बेटा सांसद है।
सांसद रहे।
तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनको एक क्षेत्र तक सीमित किया जाए। ठीक है, पार्टी ने उन्हें तेलंगाना भी भेजा था, शुरुआत करवाई थी, लेकिन आप राष्ट्रीय उपाध्यक्ष वो जिस काडर के हैं, वो सवाल पूछे जा रहे हैं ना, देखिए जवाब भाजपा को देना है।
लेकिन सर अब मैं वापस उस फ्रेम में आऊंगा, ये तो satish poonia की बात होगी। देखिए उस फ्रेम में तीन और नेता हैं, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा हैं।
जी देखिए, मुख्यमंत्री भजनलाल वाली जो बात है वो उन्होंने संदेश दे दिया है होगा कि मैं आपको बता दूं, जो जानकारी मिली है उसमें उन्होंने साफ बता दिया गया कि पार्टी आपका सम्मान करेगी, आप धैर्य रखें, कोई ऐसे कदम ना उठाएं जो आप नहीं आ रही हैं। देखिए बजट सत्र है, भजनलाल शर्मा को जरूरत थी कि जो अब आपका मुख्य, आप मुख्यमंत्री हैं, जो पूर्व में आपकी पार्टी के मुख्यमंत्री थे वो विधायक भी हैं,
सर जरूरत या फिर वे एक, एक चीज़ और उसमें मजबूरी, क्योंकि उपचुनाव आ रहे हैं और अगर ये उपचुनाव में बीजेपी हारती है पांचों सीटें।
मैसेजिंग कर देगी ना कांग्रेस कि vasundhara raje हाउस में नहीं है। vasundhara raje ने जब से चुनाव कोई वो सरकारी कामकाज में नहीं शामिल हुई है पार्टी के, तो वो विधानसभा जाती हैं, उनका अपना एक स्टेचर है।
जी।
उन्होंने कल भी दरअसल कहां से आए satish poonia, satish poonia यही कह रहे हैं कि उनको ये मिल गया, क्योंकि कल उन्होंने क्या कहा, will fight, wait will fight
जी, जो एक चर्चा विषय जी
चर्चा में। तो इसीलिए जब vasundhara raje ये बात करती हैं तो अभी उनको लगता है उनकी सियासत बहुत बची है। वो ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स में विश्वास नहीं रखती हैं कि राज्यसभा आप भेज दीजिए, उनको किसी प्लानिंग कमीशन का अध्यक्ष बना दीजिए, आप किसी आयोग का बना दीजिए।
राज्यपाल बना।
वो डायरेक्ट डील करती है, पब्लिक डीलिंग का काम करती हैं। वो वो मादा रखती हैं कि हम चुनाव लड़ जाएं तो जिता के या हरा के, मगर हम लड़ेंगे ऐसे कि जैसे खूब लड़े। जनता तय करती है कौन हारेगा कौन जीतेगा, मेहनत दिखनी चाहिए।
अब सर एक तस्वीर और राजेंद्र सिंह राठौर, वैसे तो हम चर्चा उसमें पहले satish poonia के साथ ही कर लिया, लेकिन राजेंद्र सिंह राठौर इस फ्रेम में
दरअसल vasundhara raje के कभी सबसे लॉयलिस्ट रहे, कभी सबसे लॉयलिस्ट रहे।
जी दो हज़ार तेरह से और इसमें
इनको कितनी मेहनत की vasundhara raje ने नेता विपक्ष बनवाने के लिए, और वही राजेंद्र राठौड़ की पूरी राजनीति महारानी के इर्द गिर्द रही।
राइट हैंड कहे जाते थे। जी।
और ये 2023 में जो इन्होंने पाला बदल लिया, 22 लाख से कहें, इनको लगा कि अब मैं हूं, और आप देखिए उन्होंने आज तक नाम नहीं लिया और विधायक नहीं है।
जी बाईस लाख में। जी।
आप बिना vasundhara raje के आप विधायक नहीं बन सके
दोनों ही नेता, मतलब satish poonia भी देखिए जब विधायक नहीं है, विधानसभा से अपनी हार गए, राजेंद्र सिंह राठौर भी हार गए, जबकि दोनों ही नेता और ने, नेता प्रतिपक्ष और ने, उपनेता प्रतिपक्ष थे लास्ट के छह साल में।
और 120 जीत के आए, 120 जीत के आए, आपको उन्होंने रगड़ दिया। यही चीज शो करती है कि पार्टी में गुटबाजी है।
और राहुल कस्वां चुनाव चुनाव जीत गए बिना गए vasundhara raje के। ये बड़े नेताओं की मैसेजिंग होती है, वो चाहेंगे उनके जाने या न जाने से तो फर्क आम जनता पड़ रहा है, वो जिस सीट पे अगर चाह लेंगे ना बड़े नेता,
और जयपुर ग्रामीण भी देखिए बस 1605 वोटों, 1615 या 16 वोटों से रह गई कांग्रेस, तो वहाँ पर भी क्योंकि वो इसमें satish poonia वहाँ से विधायक हैं, जयपुर ग्रामीण सॉरी थे।
हाँ बिल्कुल थे। अब जो सारी कहानी है वो इसलिए देखिए, भजन लाल जी की फोटो जो लगाई गई है इसमें, वो इसलिए है कि भजन लाल जी चाह रहे हैं कि पैचअप हो जाए, क्योंकि अब धागे खुल गए हैं हर जगह।
जी
देवी सिंह भाटी कह रहे हैं तीसरा मोर्चा बनाने की सोच लेंगे,
जी,
उनको सोचना चाहिए, नेता है वो खुद कह रहे हैं कि will fight. तो जब इस तरीके की बातें आती हैं ना, इस तरीके की बातें आती हैं, मैं वही जो आपका सवाल, मूल सवाल था कि खोला क्यों मोर्चा, दरअसल vasundhara raje को मालूम है बोलना कब है, करना क्या है। आप देखिए पूरे चुनाव में vasundhara raje नहीं दिखाई दी बड़े मंचों पर, मगर मोदी जी ने बुलवाया तो आई। वो जानती है, मैं यही कहता हूं, वो बीजेपी को तोड़ने का काम कर ही नहीं सकती,
बिल्कुल
लेकिन वो चाहती हैं कि पार्टी सम्मान दे और सम्मान मिलना भी चाहिए।
हाँ बिल्कुल,
पांच बार से लगातार उनके बेटे विधायक एक सीट से सांसदी का जीत रहे हैं, खुद हैं, अगर नहीं था तो आप नेक्स्ट जनरेशन का देते हैं उनको टिकट।
सांसद सांसद
पार्टी ने फिर वो हिम्मत नहीं कर पाई ना कि vasundhara raje को विधायकी मना कर देते।
जी
और फिर सवाल वही आता है, रमन सिंह एडजस्ट हो सकते हैं विधानसभा स्पीकर के तौर पर, शिवराज सिंह चौहान केंद्र में बुलाए जा सकते हैं, तो शिवराज सिंह चौहान से ही पहले से वो सांसद भी हैं, 89 में चुनी गई, और शिवराज सिंह चौहान 91 में जब अटल जी ने विदिशा सीट छोड़ी थी तब विधायक सांसद बने थे, और vasundhara raje 89 में सांसद झा, झालावाड़ से सीट से बन चुकी थी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
ये अंतर है।
देखिए अब vasundhara raje फ्रेम में तो आ गई हैं, राजनीति में उनका क्या रोल रहने वाला है, बीजेपी किस तरीके से उनको प्रोजेक्ट करने वाली है, क्योंकि पांच सीटों पर उपचुनाव है और CM Bhajan Lal Sharma जिस तरीके से मुलाकात कर रहे हैं, भले ही satish poonia ने जो कटाक्ष जो तंज किए हैं उनके क्या कुछ मायने निकलते हैं?
एक चीज मैं एक चीज बोल दूं, कल जो विधानसभा में बजट पेश होगा वो सारी तस्वीर बीजेपी की एकता, फूट और हर चीज की दिखाएगा।
जी
कल अगर विधानसभा के अंदर vasundhara raje बजट पे कयासी लगाए जा सकते हैं और ये माना जा रहा है कि अशोक गहलोत के कई नीतिगत फैसलों को पलटेगी भजनलाल सरकार, क्योंकि ये पहला फुल बजट है। सेकेंडली, वो कई ऐसे काम करेगी जो शायद वसुंधरा जी ने वादा किया था, उसको पूरा करके उनको मनाने की कोशिश की जाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और बाकी खबरों के लिए, और कल बजट है तो बजट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आ, आपको बजट की सारी जानकारी और उसके बाद आपके फ़ायदे के लिए है क्या कुछ है इसमें वो सब मिलेगा TV9 Rajasthan पर। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।